Lunch हो, dinner हो या फिर अचानक से मेहमान आ जाए, बहुत कम समय में झटपट बनने वाला tomato paneer rice with instant raita की रेसिपी बहुत पसंद आएगी, जिसको बनाना बेहद आसान है। इसको आप स्कूल Lunchbox में भी ले जा सकते हैं, उसके लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है। उससे पहले Hello Friends, मैं हूँ अश्मी और स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल Ashmi's Food में। तो सबसे पहले हम एक इंस्टेंट रायता बनाएंगे, जिसके लिए मैंने एक कप अच्छा सा बीट किया हुआ दही ले लिया था। उसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, एक चम्मच Roasted Cumin Powder. उसके बाद मैंने यहाँ पे हाफ कुकुम्बर लिया था, जिसका मैंने छिलका बिल्कुल भी नहीं उतारा। आप ऐसे ही बनाइए, उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा एनहांस हो जाता है। उसके बाद मैंने इसको मिला दिया है। मिलाने के बाद एक बढ़िया सा तड़का रेडी करेंगे। एक चम्मच तेल में थोड़ा सा एक चम्मच Mustard Seeds, एक चम्मच Cumin Seeds, एक चम्मच डाला है मैंने Red Chilli Powder. इसको अच्छे से तड़का लगाकर इसमें डाल देंगे और ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बन के रेडी है बिल्कुल इंस्टेंट और बहुत ही टेस्टी सा यह रायता। धनिया की पत्ती डाल देंगे और एक साइड में इसको हम बढ़िया सा मिला के रख देंगे। एकदम गाढ़ा टेस्टी सा रायता तो बन के रेडी है आपका। अब आपको ना जो राइस बनाना है उसके लिए सिर्फ आपके पास कुक्ड राइस होना चाहिए, बस आपका काम चुटकियों में हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर तुरंत गरम-गरम चावल बना के रख लिया था। एक डेढ़ कप चावल लिया है। उसके बाद कुछ मिक्स स्पाइसेस है, जिसमें लौंग, इलायची, काली मिर्च और दालचीनी है, दो Red Chilli है और एक तेज़ पत्ता है। तो मैंने इसको अच्छा सा थोड़ा सा क्रश कर लिया है, इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो चलिए बनाते हैं। तो मैंने दो चम्मच यहाँ पे घी लिया है। मैं घी में बना सकती हूँ या फिर बटर में बना सकते हो, आप किसी में बना सकते हो। तो जो भी Whole Spices हैं वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। इससे जो इसका टेस्ट आएगा ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके बाद इसमें एक चम्मच Cumin Seeds डाल देंगे। उसके बाद में प्याज थोड़ा अच्छे से लगेगा, तो मैंने दो बड़े साइज़ के अनियन को ऐसा पतला पतला चॉप कर लिया है। आप ना ऐसे लंबा लंबा भी स्लिट करके डाल सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। इसको बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। पहले मिक्स कर लेते हैं और साथ में ही दो चम्मच कैशू नट यानी काजू डाल दिया है, बहुत अच्छा टेस्टी सा लगेगा। तो इसको भी फ्राई कर लेते हैं। ये हल्का सा जैसे ही ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तो हम आगे का प्रोसेस करेंगे। और अभी हमारा प्याज अच्छा सा ट्रांसपेरेंट हो चुका था, तो हमने यहाँ पे बड़े से दो टमाटर यूज़ करे हैं। अब टोमेटो पनीर राइस यूज़ कर रहे हैं तो टमाटर ज़्यादा लगेगा। उसके बाद हल्दी पाउडर, Red Chilli Powder और आधा चम्मच गरम मसाला और साथ में नमक ज़रूर डालें। और बस इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के साथ ही मैंने यहाँ पर एक बोल पनीर लिया है, वो डाल दिया है। बिल्कुल प्रोटीन रिच तरीके बनाएंगे, एकदम टेस्टी सा बनेगा, काफ़ी हेल्दी भी होगा। तो बस इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसको बढ़िया सा कुक कर लेते हैं। तो चार से पाँच मिनट लगे थे और ये देखिए बढ़िया सा कुक हो चुका है टमाटर। तो उसे तीन मिनट में टमाटर कुक हो गया था और एक दो मिनट भून लिया था। उसके बाद Coriander Leaves डाल दीजिए।
ये सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप्स है कि आपको कोरिएंडर लीफ डाल के दो मिनट के लिए यहाँ पे आपको ढक देना है। उससे जो आपका ये टोमेटो पनीर राइस का फ्लेवर होगा ना, बहुत एनहांस हो जाता है। एक बार आप ट्राई करके देखो, आपको बहुत पसंद आएगा। जैसे ही सारी चीज़ अच्छे से भुन गई है, ऑयल अच्छे से सेपरेट हो चुका है, ये देखिए। तो हमने यहाँ पर कुकड राइस डाल दिया था। तो यहाँ टोटल मैंने डेढ़ कप राइस को अच्छे से कुक कर लिया था और पैन थोड़ा छोटा है तो इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे बहुत केयरफुली। तो मैंने ये वाला स्पैचुला यूज़ कर लिया है मिक्स करने के लिए। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये देखिए बिल्कुल इंस्टेंट आपका पुलाव तो बन के रेडी है। सिर्फ कुक्ड राइस चाहिए, मेहमान है, झटपट आप बना सकते हो, Lunchbox में दे सकते हो। तो गर्मा गर्म सर्व करिए रायता या फिर अपनी मनपसंद की चटनी के साथ। ये जो रायते की रेसिपी है ना, ये बहुत इंस्टेंट है, बट ये रायता इतना टेस्टी लगता है, जब आप इसको खाओगे ना तो आपको समझेगा। तो ये तो आपका इंस्टेंट पॉट बन के रेडी है, मील पॉट, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। एक एक बाइट में आपको ना इतना ज़्यादा टेस्ट लगेगा ना कि आप रोज़ यही बनाकर खाओगे। बहुत टेस्टी भी है, आप कभी बना सकते हो। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा। तब तक के लिए बाय, thanks for watching my.